इस हफ्ते सलमान खान एंड शाहरुख खान को लेकर दो ऐसी अपडेट सामने आई है जिसके लिए फैंस तो यही कह रहे हैं कि ये सलमान खान शाहरुख खान की तरफ से दीपावली का गिफ्ट है फैंस के लिए। वेल, हम सबको मालूम है कि सलमान खान की आने वाली मूवी सिकंदर बहुत बड़ी मास एक्शन मूवी होगी, क्योंकि आजकल चल भी तो यही रहा है जहां पर मास एक्शन मूवी को बहुत सारा प्यार मिल रहा है। अगर सलमान खान की मूवीज की बात की जाए तो वो इसीलिए जानी जाती है। लेकिन इस मूवी के इतने बड़े होने के बावजूद भी फैंस को इनकी एक मूवी का बहुत ज्यादा इंतजार था और वो थी kick 2। Well, kick 2 को लेकर इस साल काफी सारे रूमर्स आए थे कि kick 2 बनेगी बनेगी या नहीं बनेगी। फैंस को बहुत सारा कंफ्यूजन था। फाइनली इस कंफ्यूजन को दूर कर दिया है, जहां पर सलमान खान एंड की पूरी टीम ने एक फोटो डाला है और उसमें ये ऑफिशियल कंफर्म हो गया है कि kick 2 बहुत जल्द बनने वाली है। मतलब kick 2 का अनाउंसमेंट हो चुका है, जिसके बाद फैंस इसको लेके बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो चुके हैं। भाई अगर इस मूवी की बात की जाए तो सलमान खान का कहना यह है कि सिकंदर उनकी बहुत बड़ी एक्शन पैक्ड मूवी होने वाली है, लेकिन kick 2 उससे भी बड़ी होने वाली है। अब तुम समझ जाओ कि kick 2 का लेवल क्या रहेगा और रहे भी क्यों ना, क्योंकि डेविल वापस आ रहा है और इस मूवी से फैंस को भी कुछ ज्यादा ही उम्मीदें हैं। तो इसलिए इस मूवी में कोई भी कसर नहीं छोड़ी जाएगी, बल्कि इस मूवी को बहुत बड़े लेवल पे बनाया जाएगा। भाई अगर मूवी के एक्शन की बात करें तो मूवी के एक्शन भी बहुत कमाल के होने वाले हैं। वेल, जब सलमान खान की बात हो गई है तो जब जब सलमान खान की बात होती है तब तब शाहरुख खान की बात होती है। जहां पर सलमान खान ने सबको अपनी तरफ से एक गिफ्ट दे दिया है तो वहीं पर शाहरुख खान भी पीछे नहीं रहने वाले हैं और एक ऐसी न्यूज निकल कर आई है जो फैंस को बहुत ज्यादा एक्साइटेड कर गई। वेल, शाहरुख खान की आने वाली मूवी किंग है, ये तो हम सबको मालूम है और इस मूवी पे काम चालू कर दिया गया है। ये मूवी हमें अगले साल देखने को मिलेगी। लेकिन तुम्हारे मन में ये सवाल जरूर आया होगा कि शाहरुख खान किंग मूवी के बाद किस मूवी पर काम करेंगे। तो वेल, इसको लेकर बहुत बड़ी अपडेट आई है कि शाहरुख खान स्त्री 2 के यूनिवर्स में आने वाले हैं। मतलब मैडॉक सुपर नेचुरल यूनिवर्स में उनकी एंट्री होने वाली है, जहां पर राजकुमार राव, श्रद्धा कपूर, वरुण धवन की एंट्री पहले ही हो चुकी है। उसके साथ साथ इसमें आयुष्मान खुराना की भी एंट्री होने वाली है। वहीं अगर बात करें अक्षय कुमार की तो स्त्री 2 से अक्षय कुमार का कैरेक्टर को भी सेट कर दिया है, मतलब वो आने वाले टाइम में एज अ विलन आने वाले हैं। इसके साथ साथ ही मतलब अक्षय कुमार के साथ ही अब आने वाले टाइम में शाहरुख खान भी इस यूनिवर्स में हमें दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि इस यूनिवर्स के फाउंडर अमर कौशिक ने शाहरुख खान से बात की है, जहां पर उन्होंने शाहरुख खान को इस यूनिवर्स के लिए ऑफर किया है और वहीं शाहरुख खान भी इसमें इंटरेस्टेड दिखे हैं। वेल, ये देखना काफी ज्यादा शॉकिंग होगा। ये यूनिवर्स वैसे भी धमाल मचा रहा है। स्त्री 2 जैसी कम बजट की मूवी जब इतने बड़े प्रॉफिट कर सकती है तो भाई अगर इस यूनिवर्स में शाहरुख खान आ रहे हैं तो सोच लो फिर ये यूनिवर्स किस लेवल पे जाने वाला है। वहीं अगर शाहरुख खान के इस यूनिवर्स में कैरेक्टर की बात करें तो वरुण धवन एज अ भेड़िया हमें देखने को मिले हैं। वहीं आयुष्मान खुराना आने वाले टाइम में एज अ वैम्पायर हमें देखने को मिल सकते हैं। तो इस चीज से ये तो कंफर्म है कि इसके शाहरुख खान को भी कोई तगड़ा वाला रोल ऑफर हुआ है, मतलब उनके पास भी कोई सुपर पावर जैसी होने वाली है और ये चीज फैंस के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट भरी रहेगी। एक तरफ सलमान खान की kick 2 का अनाउंसमेंट सुनना, वहीं दूसरी तरफ शाहरुख खान का स्त्री 2 के यूनिवर्स में आना, दो बड़ी न्यूज थी। दोनों ही न्यूज फैंस को बहुत ज्यादा एक्साइटेड कर गई, फैंस को बहुत ज्यादा खुश करके गई हैं। तो अगर दीपावली पर इन दोनों ने गिफ्ट दिया है तो दीपावली पर एक जंग भी हो रही है, ये तो हम सबको मालूम ही है। एक तरफ है सिंघम अगेन, दूसरी तरफ है भूल भुलैया 3 और ये दोनों ही मूवी आमने सामने खड़ी है, जहां पर भूल भुलैया 3 का टीजर सब फैंस को बहुत ज्यादा पसंद आया था और इसने बहुत ही तारीफें लूटी थी। मतलब ये साफ कर दिया था कि ये मूवी कम नहीं होने वाली है बल्कि बहुत बड़ी होने वाली है। भाई अब फैंस वेट कर रहे हैं सिंघम अगेन की ट्रेलर या टीजर की, तो इसको लेके भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुका है, ऑफिशियल डेट सामने आ चुकी है। 7 अक्टूबर को सिंघम अगेन का ट्रेलर रिलीज कर दिया जाएगा। तो इस ट्रेलर के बारे में बात करेंगे इसके रिलीज होने के बाद। तब तक इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।